हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का r2studyteam पर। दोस्तों, इस वीडियो में देखने वाले हैं कक्षा आठवीं अर्धवार्षिक मूल्यांकन प्रश्न पत्र 2022-23 हिंदी का देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सेट ए है आपका, आपका समय रहेगा तीन घंटे का। विद्यार्थी के लिए निर्देश दिए गए हैं, आपको ये कंप्लीट पढ़ना है। इसके बाद आता है आपका विद्यार्थी का नाम, पिता का नाम, शाला का नाम, ब्लॉक का नाम, जिला और अनुक्रमांक मतलब रोल नंबर आपका। तो आपका यहाँ पे बाईस क्वेश्चंस रहेंगे, पूर्णांक रहेगा आपका पचास नंबर। ये आपके निर्देश दिए गए हैं प्रश्न पत्र में प्रश्नों के उत्तर प्रश्न के नीचे या आगे दिए गए स्थानों में निर्देश अनुसार आपको लिखने हैं। सही सभी प्रश्न हल करना अनिवार्य है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है आपका बहुविकल्पीय प्रश्न। प्रश्न एक से दस तक है, मतलब सही विकल्प दिए गए हैं आपको। प्रश्न को पढ़कर नीचे दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प चुनकर लिखिए। सोने से सुंदर पर पंक्ति में अलंकार है, तो सोने से सुंदर इसमें कौन सा अलंकार है? तो उपमा अलंकार हो जाएगा आपका। फर्स्ट का हो जाएगा आपका डी। मध्य प्रदेश में सांची का स्तूप कहाँ है? तो विदिशा जिले में है। आपको ऑप्शन मिले थे ग्वालियर, जबलपुर, इंदौर। तो आपको यहाँ पे लिखना है विदिशा। तो आपको यहाँ पे जगह दी गई है, यहाँ पे आपको फिल करना है। इसके बाद आता है आपका अगला क्वेश्चन आता है। अगला आएगा आपका काव्य की शोभा बढ़ाने वाले शब्द अलंकार कहलाते हैं। पुजारी शब्द में मूल शब्द है तो पूजा अब हो जाएगा आपका। इसके बाद आपका अगला आता है दोहा छंद में चरण है, तो चार चरण होते हैं दोहा छंद में। माताजी को पत्र लिखते समय हम प्रणाम प्रणाम लिखते हैं, नमस्ते नहीं लिखते। इसके बाद आपका अगला हो जाएगा वीर रस का स्थायी भाव उत्साह होता है। संचारी भावों की संख्या तैंतीस होती है, आपका ए हो जाएगा इसमें। इसके बाद आता है आपका नीचे दिए गए प्रश्नों में से पुनरुक्ति शब्द छांट कर लिखना है, मतलब जो बार बार रिपीट हुए हैं, तो मतलब जो दो बार हुए हैं, तो इसमें हो जाएगा आपका फर फर। इसके बाद पुनी पुनी जो दो बार रिपीट हुए हैं शब्द, ये यहाँ हो जाएगा आपका कहाँ कहाँ धीरे धीरे। तो आप यहाँ पे आपको जिस चारों शब्द यहाँ पे लिखना है। इसके बाद आपका अगला हो जाएगा दिए गए शब्दों में से मूल शब्द का प्रत्यय आपको अगल करना है। तो आपको ये शब्द दिए गए हैं, इनमें से आपको प्रत्यय इनके अगल करना है। प्रदर्शित, तो प्रदर्शित प्लस एक। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन आता है निम्नलिखित शब्दों में से स्थायी भाव और आपको रस अगल अगल करना है। तो आपका करुण का हो जाएगा शोक, यहाँ पे आपका शोक को लिखना है आपको, यहाँ पे आपको रस लिखना है, यहाँ पे स्थायी भाव। करुण का हो जाएगा शोक, भयानक का भय और शांत का निर्भीत। शांत, करुण, करुण, भय और शांत, तीन रस हो जाएंगे और बाकी इनके स्थायी भाव है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन आता है नीचे दिए गए वाक्यों वाक्यों में से उचित विराम, आपको ये सेंटेंस दिया गया है, इसमें आपको विराम लगानी है। तो राम को बाजार में श्याम मिला, मिला के बाद को मिला के बाद आपको अल्प विराम लगाना है। इसके बाद आपको लगाना है राम ने कहा अरे तुम रोज रोज कहाँ जाते हो, इसके बाद आपको पूर्ण विराम लगाना है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन आता है नीचे दिए गए शब्दों में से उपसर्ग से बनी शब्द आपको पहचानना है। तो आपको इनमें से दिए गए जिनमें से आपको उपसर्ग पहचानना है, अगल करना है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन आ जाता है, नाक शब्द में प्रारंभ होने वाले कोई तीन आपको मुहावरे लिखना है। नाक में दम करना, नाक फुलाना या नाक चटनी चबाना। इसके बाद आपका अगला आ जाएगा, यहाँ पे आता है आपका अपने मित्र को उसके उत्तीर्ण होने पर आपको बधाई पत्र लिखना है। इसके बाद आपका अगला आ जाएगा जो कि आपका दिया गया है।